दोस्तों bilateral T twenty I series होगा ओमान वर्सेस नीदरलैंड और उस इनके बीच जो सीरीज़ होगा उसका पहला मैच आज खेला जाएगा, ठीक है। इन डेप्थ कवर करेंगे दोनों ही टीम के बारे में, बहुत ही short to the point analysis होगा। एक होगा पिच रिपोर्ट, आगे जाके हम लोग Analysis करेंगे। Recently cricket world cup league two के मैचेस हुए थे इसी वेन्यू में। स्पिन फ्रेंडली दोस्तों विकेट रहा था और इसके ऊपर विशेष चर्चा भी करेंगे कौन से बॉलर्स बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था और इस मैच में भी कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। एकरमैन दोस्तों बैट फर्स्ट एक बढ़िया पंत होंगे। लास्ट मैच में चेस करते हुए दोस्तों एकरमैन ने विकेट लॉस करके आया था बहुत जल्दी, बट मुझे ऐसा पर्सनली बिलीव है अगर बैटिंग फर्स्ट इनिंग्स में होता है तो एकरमैन का बैटिंग से भी स्कोर दिखेगा और इवन दोस्तों ये बॉलिंग से भी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। ओपोनेंट के पास कुछ लेफ्ट लेफ्टी बैटर है, लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया। शकील अहमद बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, एक आधा विकेट, एक से तीन विकेट तक इसको मिल सकता है शकील अहमद को। स्पेशली मैं रिपीट कर रहा हूँ बॉल फर्स्ट, जहाँ पे नीदरलैंड कोशिश करेगा थोड़ा स्ट्राइक रेट बढ़ा के खेले तो वहाँ पे ज़्यादा विकेट मिलने के चांसेस रहेंगे। तो आगे जाके डिस्कस करेंगे, संपूर्ण Analysis मिलेगा और इसके साथ बहुत जल्द बहुत सारे न्यू सीरीज स्टार्ट होगा। एक तो होगा कुछ एशिया क्वालिफायर शायद टी ट्वेंटी आई फॉर्मेट में होगा, बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है। आपको मिलेगा नमीबिया में एक T twenty franchise T twenty league खेला जाएगा। स्पेन टी टेन के कवरेज मिल सकते हैं, मिल सकते हैं अबू धाबी टी टेन का भी कवरेज। मतलब विद इन नेक्स्ट वीक दोस्तों आपको चार न्यू सीरीज़ के कवरेज आ सकता है, तीन से चार, मिनिमम तीन तो ज़रूर आएगा। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन को ऑन करो और टेलीग्राम ज्वाइन हो जाओ। डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक एडेड है टेलीग्राम चैनल का। अब आते हैं सीधा Analysis में। अल अमीरेट क्रिकेट ग्राउंड ओमान पे मैच होगा। लास्ट मैच ग्यारह ग्यारह दो हज़ार चौबीस में खेला गया था। इसी वेन्यू में 155 बना था, ओपोनेंट चेस करते हुए एक सौ चौवन तक पहुंचा, दस विकेट लॉस कर दिया था। तो बहुत तगड़ा मैच हुआ। लास्ट एक रन चाहिए था, आर्यन दत्ता सीधा हाथ में मार दिया मुजाहिर रजा का लॉन्ग ऑन में। मैं मैच देख रहा था लाइव। अच्छा वेन्यू है बैटिंग के लिए। एवरेज स्कोर यहाँ पे नहीं, ये वन पॉइंट नाइन्टी सिक्स मैंने एडिट नहीं किया, माफ़ी चाहता हूँ। ये ओ डी आई का एवरेज स्कोर है। और टी ट्वेंटी आई में मान के चलो एक सौ चालीस एक सौ पचास, बट ना इसी वेन्यू में जो इमर्जिंग एशिया कप हुआ था उसमें अच्छे रन भी बने थे। क्योंकि देखो इस सीरीज़ में ऑलरेडी इस वेन्यू में तीन सीरीज़ हो गया एक महीने के अंदर अंदर, एक बायलेटरल, एक ट्राई नेशन सीरीज़ और एक ये cricket world cup league two और हाँ इमर्जिंग एशिया कप, मतलब चार सीरीज़ हो चुका है, ये पांचवा चल रहा है दोस्तों। तो ऐसे में पिच टायर्ड होना लाजमी है। और ओमान हमने देखा भी था जो रिसेंट फिनिश सीरीज़ था उसमें ओमान जिस जिस मैच में खेला है उसमें ना बहुत ज़्यादा स्पिन हो रहा है पिच में। जिस मैच में यूएई और नीदरलैंड खेल रहे थे उस मैच में पिचेस में स्पिन कम हो रहे थे। तो ये भी मैटर करता है कि इनके पास दो तरीके के पिच है, जब खुद खेलते हैं तो स्पिन हेवी खेलते हैं और रिसेंटली ओडीआई सीरीज में हमने देखा भी है ओमान ने विन भी किया था ये स्पिन ट्रिक से। पेसर्स इनिशियली एक दो ओवर हेल्प हो सकता है अगर पिच एकदम न्यू पिच रहा, बट चांसेस मुझे कम लग रहा है, तो मैं मानूंगा कि स्पिनर्स ही ज़्यादा प्ले में आएगा इनिशियली, फिर थोड़े बहुत बैटर्स कुछ रन बना सकते हैं, बट स्पिनर्स ही एंड तक ज़्यादा हावी होते दिखेगा इस सीरीज़ में, स्पेशली ओडीआई सीरीज़ में। बट एक और बात है, इनके पास दो स्ट्रिप है, कीप it in mind, थोड़ा सा नोटिस करना स्ट्रिप कौन सा यूज़ हो रहा है अगर कमेंटेटर बता रहे हैं, क्योंकि यूएई और नीदरलैंड वाले जो मैचेस हुए थे ना, दोनों मैच में पेसर्स ने अच्छा विकेट निकाला था और उसमें स्पिनर्स ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं कर पाया था, रन भी बनाए थे 240-50 के करीब। देखो हेड टू हेड में ओमान वर्सेस नीदरलैंड चार मैचेस हो चुके हैं, एक ओमान ने विन किया, दो नीदरलैंड ने विन किया। एंड गाइस ये जो हेड टू हेड्स है ये 2019 तक है, बहुत पहले का है, तो यहाँ पे ज़्यादा हम लोग तवज्जो नहीं देने वाले हैं इनके हेड टू हेड्स में। अब देखो ओमान से हम लोग देखेंगे कि ओपन तो जतिंदर करेगा, बट ना यहाँ पे मैं एक चीज़ ऐड करूँगा, आशीष ओडेरा ना ओडीआई में ओपन कर रहे थे, बट टी ट्वेंटी I में ना हाई चांस है अमीर कलीम ओपन करे। यहाँ पे ऐसा दिख सकता है इस मैच में आशीष ओडेरा को ना टीम ड्रॉप कर दे और यहाँ पे ना सुफियान महमूद को खिला ले, ठीक है। अब सुफियान महमूद अगर आएंगे तो क्या होगा मैं आपको बता रहा हूँ, वो एक पेस बॉलिंग ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, सुफियान महमूद खेलेगा तो वो एक पेस बॉलिंग ऑप्शन होगा, क्योंकि ये टी ट्वेंटी I format है, इसमें टीम्स चाहते हैं कि हमारे पास एक एक्स्ट्रा पेस ऑप्शन रहे जो डेथ ओवर्स में अगर ज़रूरत पड़ा तो बॉल डाल जाए, अगर स्पिनर समहाउ रन कंसीड कर रहे हैं। इस रीज़न से I think ऐसा हो सकता है आशीष ओडेरा जो वनडे में ओपन कर रहे थे उनको टीम ड्रॉप करे और सुफियान खेले, अमीर कलीम उस कंडीशन में ओपन आ जाएगा। टी ट्वेंटी में जनरली अमीर कलीम ओपन कर रहे थे अब इनके लास्ट दो सीरीज में, तो हाई चांस है अमीर कलीम ही ओपन करते हुए दिखे इस मैच में। बाकी वसीम अली, हमाद मिर्ज़ा, ऐसा ही कुछ होगा बैटिंग ऑर्डर, ठीक है। अब देखो यहाँ से जतिंदर तो 100% ओपन करेगा, कैप्टनसी भी कर रहा है, रिसेंट ओडीआई में चौवन, फिफ्टी नाइन, फिफ्टी एट दो अच्छा नॉक था, बट यार टी ट्वेंटी में थोड़ा तेज़ गति से रन बनाना पड़ता है, जो ये थोड़े से स्लो ही क्रिकेट खेलते हैं, बहुत थोड़े से नहीं अच्छे खासे स्लो। चौबीस का टी ट्वेंटी एवरेज है, बहुत एक्सपीरियंस है, मैं फिलहाल प्रेफर नहीं करूंगा। इस पिच का जो नेचर है वो भी pacers friendly, sorry batters friendly नहीं है, स्पिन फ्रेंडली है, तो फिलहाल मैं जतिंदर को प्रेफर नहीं करूंगा। आशीष ओडेरा बैटिंग पोजीशन कंसर्न है, हो सकता है नीचे हो जाए, मुझे ऐसा पर्सनली बिलीव है। वनडे में ओपन आ रहे थे आशीष, बट यहाँ पे हाई चांसेस है अमीर कलीम ओपन करेगा, इसी रीजन से मैंने एक्सचेंज 22 पे उसको बाई भी किया था 38 रेट में। फिलहाल जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था 40 रेट था अमीर कलीम का, चाहो तो बाई कर सकते हो, बॉलिंग कराएगा, last head to head sorry one day में चार विकेट भी निकाला, प्लस आपको बैटिंग से भी 10-15 रन बहुत इजीली दे सकता है, अच्छा चॉइस है बाई के लिए अमीर कलीम। वसीम अली आएंगे दोस्तों वन डाउन, बॉलिंग करने के चांसेस है कुछ हद तक, बट ये ओडीआई में देखोगे तो लास्ट कुछ एक मैच में जीरो रन, एक मैच में चौबीस, एक विकेट, कई कबार ना इसको बॉलिंग नहीं भी मिलता है, ठीक है। ओडीआई में भी इनका ओवर कट हो रहा था, स्पेशली ओडीआई में बहुत ज़्यादा ओवर कट होता है, इसका ओवर का कोई गारंटी नहीं है वसीम अली कौन से मैच में कितने ओवर डाले, तो फिलहाल शायद मैं मस्ट बी प्लेयर इनको ना मानूं।
बट नंबर ऑफ बॉलर एक बार मैं देखूंगा उसके बाद ट्राई कर सकता हूँ, क्योंकि नीदरलैंड के पास राइटी डोमिनेटेड नीदरलैंड टीम है। हो सकता है कि वसीम अली बॉलिंग करे। देखो शकील अहमद है, अमीर कलीम है, दो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, तीसरा लेग स्पिनर है समय श्रीवास्तव, तो fourth left arm orthodox bowler होता है वसीम अली। इस रीजन से भी है कि इनका ओवर कट हो सकता है, ठीक है, क्योंकि एक ऑफ स्पिनर भी कुछ ओवर तो डालेगा, दो चार ओवर, दो तीन ओवर। हम्माद मिर्जा विकी में मिलेंगे। स्कॉट एडवर्ड्स बहुत बेटर चॉइस है, जो I I think T twenty में वन डाउन आएगा स्कॉट एडवर्ड्स, तो हम्माद मिर्जा प्रेफर ही नहीं करूँगा। अमीर कलीम स्टार ऑप्शन है दोस्तों, मेरा मानना है इस मैच में ओपनिंग ही आ जाएगा और ये बॉलिंग भी करेगा। मेरा मानना है कि इसको कैप बीसी भी इस मैच में बना सकते हो। रिसेंटली देखो चार विकेट दिख रहा है जो लास्ट एट टू एट था इवन, फिर उससे पहले बत्तीस रन जीरो विकेट तीन ओवर में, दस रन दो विकेट दस रन एक, बॉलिंग से तो परफॉर्मेंस है, बट यहाँ पे ओपन आ सकता है, तो ओपन आएगा तो या बैटिंग से भी दस पंद्रह रन बहुत इजीली दे सकता है। India के अगेंस्ट भी रन बनाया था बैटिंग से अमीर कलीम। मोहम्मद, और हाँ बॉलिंग से भी विकेट निकाला था India इमर्जिंग के अगेंस्ट। मोहम्मद नदीम यार अच्छा प्लेयर है, बैक कर सकते हो अपनी टीम में, बट यार इसका ना ओवर का बहुत रिड्यूस हुआ, ओवर बहुत कट होगा। बैटिंग से देखो यहाँ पे रन बनाना मुश्किल हो रहा है, इसको हिटिंग करने के लिए आना पड़ेगा। और ये ग्राउंड ना अच्छा खासा भरा है, छोटा घाटा ग्राउंड ग्राउंड नहीं है जो डेथ ओवर्स में कोई भी आके उड़ा उड़ा देगा, तो यहाँ पे मुश्किल है नदीम को लेना, मैं प्रेफर नहीं करूँगा। संदीप गौड़ एक सेम रीज़न प्रेफर नहीं करूंगा। Shakeel Ahmed must have in any condition, ball first तो मैं कैप्टन बनाऊंगा, सेकंड इनिंग्स में जस्ट एज अ प्लेयर जाऊंगा, बट हाँ बॉल फर्स्ट हो तो कैप्टन सीधा शकील अहमद। जय ओडेड्रा फिलहाल शायद मेरा मस्ट बी प्लेयर नहीं रहेगा, आफ्टर टॉस सोचूंगा दोस्तों इसके बारे में। ये अगर नंबर ऑफ बॉलर कम रहा इनके पास तो शायद ये बॉलिंग करे, बट ओपोनेंट के पास राइट ही डोमिनेटेड है, पावर प्ले में विक्रमजीत सिंह के अलावा कुछ खास लेफ्टी नहीं है। समय श्रीवास्तवा अच्छा प्लेयर है, स्पेशली बॉल फर्स्ट, क्योंकि डेथ में आ सकता है, लेग स्पिन बॉलर है, बाउंड्री साइज बड़ा है तो डेथ ओवर्स में आएगा बॉलिंग के लिए तो विकेट निकाल के जा सकता है। लास्ट मैच में समय श्रीवास्तव को बैकफुट में अच्छा खासा पिटाई कर दिया था opponent, but still ball first use कर सकते हो। मुजाहिर राजा ओवर का कोई गारंटी नहीं है तो फिलहाल इग्नोर करना ही बेस्ट ऑप्शन। सुफियान महमूद फिलहाल हम लोग इनको इग्नोर करने वाले अपनी टीम से, प्रेफर नहीं करूँगा। या अगर खेलता है तो मिडल ओवर में खेल सकता है। देखो मोहम्मद नदीम का ओवर कट हो रहा है तो सुफियान का भी कट हो सकता है, मिलने से भी दो ओवर मिलेगा मैक्स, तो इग्नोर करना। पृथ्वी मच्छी इग्नोर करेंगे। करण सोनावले एक ओवर एक विकेट, दो ओवर एक विकेट, ओडीआई में ठीक ठाक प्लेयर है, इफ यू वांट यूज़ करो। बुकापट्टनम इग्नोर करना। खेलता है तो डिफेंशियल ले सकते हो। लास्ट मैच में इन्होंने बहुत अच्छा बॉल किया था, बट ये ना ऑफ स्पिनर है और टी ट्वेंटी आई है ना, तो ओवर कट हो सकता है। बिलाल खान ये खेलता है तो मस्ट हैव होगा, go to bowler specially ball first. Shakeel Muzahir Aamir Kaleem power play में, डेथ में जय ओडेड्रा, शकील अहमद और मुजाहिर रजा डेथ में करते हुए दिखेंगे। मुजाहिर रजा के चांसेस कम है, आई थिंक स्पिनर से डेथ कराएगा। जो है ना समय श्रीवास्तव डेथ में आ जाता है।
Max O'Dowd, Vikramjit Singh, Scott Edwards power play में डेथ में सॉरी हाँ बैटिंग होगा, फिर Colin Ackermann Bas de Leede. I think मुझे लग रहा है ना नोआ क्रोइस जिन्होंने वनडे में लास्ट मैच में ऊपर बैटिंग किया था, यहाँ पे चांसेस कम है। यहाँ पे जो बेस्ट प्लेयर है वो ऊपर बैटिंग करेगा मुझे लग रहा है, क्योंकि बॉल जितना पुराना होगा उतना बैटिंग करना मुश्किल होगा। ऐसे में स्कॉट एडवर्ड्स आई थिंक ऊपर ही आएगा बैटिंग के लिए, तो अच्छा प्लेयर है, बैक करो, विकी में बेस्ट चॉइस भी है। मैक्स ओडॉयड रख सकते हो, एक में सिक्सटी नाइन के अलावा रिसेंट फिनिश ओडीआई में एक भी मैच में इसने परफॉर्मेंस नहीं किया था। स्लो पिच है, मुश्किल है, और ऊपर से ना मैक्स ओडॉयड को पावर प्ले में ना लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स शकील अहमद को खेलना पड़ता है ज़्यादा से ज़्यादा, तो इस रीज़न से भी इसको मुश्किल होता है। विक्रमजीत सिंह मेरा मानना है मैक्स ओडॉयड से बेटर ऑप्शन हो सकते हैं इस मैच में। वेन्यू में मैक्स ओडॉयड का छः इनिंग्स में अट्ठाईस का एवरेज है, एक सौ पैंसठ रन, बहुत तगड़ा रिकॉर्ड है वेन्यू में। बट स्टिल इस पिच, अभी जो पिच यूज़ कर रहा है ओमान वो बहुत ज़्यादा स्पिन फ्रेंडली पिच यूज़ कर रहा है और यूज्ड पिचेस पिच पिच भी है। विक्रमजीत 22 में 16 का एवरेज है, रिसेंट ओडीआई में एक छियासठ के अलावा इसने भी कुछ खास किया नहीं था, बट इसका प्लस पॉइंट है कि ये लेफ्टी बैटर है, तो अमीर कलीम, मैक्स ओडॉयड हो, सॉरी आमिर कलीम हुआ या फिर शकील अहमद हुआ या फिर लेग स्पिनर समीर श्रीवास्तव, इनके अगेंस्ट ना थोड़ा सा लेफ्टी बैटर होने की रीजन से अपर हैंड है compare to Max O'Dowd. Scotty Edwards 24 का एवरेज वेन्यू में चार इनिंग्स में बहत्तर रन, ये संकट मोचक है। सत्रह अठारह इक्यावन ज़्यादा रन है compare to Max O'Dowd. Bat first ज़्यादा सही चॉइस है, बैटिंग से वैल्यू देने के चांसेस रखते हैं, मैं मानता हूँ प्रेफर ही करूँगा मैं इसको, ठीक है। कॉलिन एकरमैन ये मस्ट है, लास्ट मैच में चार विकेट, उससे पहले ओडीआई में एक विकेट। फर्स्ट क्लास के लिए आ रहा है इंग्लिश से, चार इनिंग्स पे इनका वेन्यू में बीस का एवरेज अस्सी रन, नौ ओवर दो विकेट, अच्छा रिकॉर्ड है बैटिंग से और स्पेशली बैट फर्स्ट बैटिंग से ज़्यादा वैल्यू दे सकता है। बेस्ट डिलेडी यार इसका ओवर हो रहा है कट, तीन चार ओवर करके मिल रहा है और ये पूरा स्पिन को इसको मतलब बहुत तंग कर रहे हैं दोस्तों स्पिन से, हर मैच में इसको कोई ना कोई स्पिनर लेके जा रहा है विकेट, मुश्किल हो रहा है इसको खेलना, ठीक है। बेस्ट डिलेडी मैं कैप्टन वाइस कैप्टन प्रेफर नहीं करूँगा, बट यार अच्छे प्लेयर है, स्पेशली बॉल फर्स्ट क्योंकि डेथ ओवर में आ सकता है, बाउंड्री ना बहुत बड़ा है तो बॉल फर्स्ट डेथ ओवर में आएगा, अच्छा डिफरेंशियल बनेगा, बेस्ट डिलेडी ले सकते हो ball first specially. Noah Croes उन्नीस चौबीस उनतीस दो ओडीआई में, शरीज अहमद शायद ही खेले, प्रेफर नहीं करूंगा दोस्तों, खेलता भी है तो। रोलेफ वैंडर मैरवी सत्तावन मैच में साठ विकेट है, एक सौ अस्सी ओवर फोर नाइन्टी रन, बैटिंग से तो कुछ खास कर नहीं रहा है, स्पिन इसको समझ नहीं आ रहा है किधर से किधर निकल रहा है बॉल, बट यार बॉलिंग से बहुत तगड़ा ऑप्शन है और ओपोनेंट भी है जो अटैकिंग क्रिकेट खेल सकता है, टी ट्वेंटी आई क्रिकेट है यार, जहर पिक है। सात इनिंग्स में वेन्यू में चार विकेट, तेईस over seventy nine run. Team van der Gugten ले सकते हो, विकेट टेकिंग ऑप्शन है इफ़ यू वांट, बट यार कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं चल रहा है। लास्ट ओडीआई में विकेट लेस, मैंने इवन सेल भी किया था, बैटिंग से सत्रह रन बना गया, उससे पहले सात रन विकेट लेस, बारह जीरो, कुछ खास फॉर्म नहीं चल रहा है, बट हाँ ये पीछे कुछ ऐसा है कि किफ़ायती बॉल डालता है, मिड एंड डालता है, बट विकेट नहीं मिलता है।
बॉल फ़र्स्ट ज़्यादा सही है क्योंकि डेथ में आ सकता है, बाउंड्री साइज़ बड़ा है इस पिच का। आर्यन दत्त इस ग्राउंड का आर्यन दत्ता लेना पड़ेगा, ओपोनेंट के पास राइटी बैट लेफ्टी बैटर्स है, ज़रूर लेना पड़ेगा, मस्ट हैव है नियर अबाउट। काइल क्लेन, यार इसका लास्ट दो मैच बहुत तगड़ा गया, दो विकेट और तीन विकेट। हाँ फ्री का विकेट हो सकता है बट यार विकेट तो मिल रहा है इस बंदे को, ठीक है, तो ले सकते हो if you want. Ryan Klein zero wicket ODI में तीन रन, उससे पॉल वैन मिकारेन खेलता है तो मस्ट हैव होगा, मुझे हाई चांसेस है इस मैच में शायद शरीज अहमद ना खेले, पॉल वैन मिकारेन खेले जो लोअर ऑर्डर में हिटिंग भी करना जानता है। Specially Paul van Paul van Meekeren खेला तो मेरा मस्ट पिक होगा। टी ट्वेंटी में रिकॉर्ड देखो सिक्सटी नाइन में एट्टी विकेट। रिसेंट ओडीआई में बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं है, एक मैच में दो, एक मैच में जीरो, बट उससे पहले टी ट्वेंटी में एक तीन दो जीरो अच्छा परफॉर्मेंस है, मस्ट है। माइकल लेविट खेल सकता है, खेलता है तो ओपन कर लेगा दोस्तों मैक्स ओडॉइड के साथ, तो विक्रमजीत सिंह वन डाउन आ जाएगा, Scott Edwards two down, Colin Ackermann three down, Noah Croes drop हो सकता है। माइकल लेविट बेसिकली खेलता है तो ओपन करेगा, स्पिन से ट्रबल हो सकता है। विव किंगबा फिलहाल मैं प्रेफर नहीं करूंगा, एक विकेट तीन विकेट तीन विकेट एक विकेट, बट इसका टी ट्वेंटी रिकॉर्ड अच्छा है, ओडीआई रिकॉर्ड अच्छा है, बट इसको ना थोड़ा स्विंग चाहिए पिच से, और इस पिच में कुछ नहीं है, एकदम राइट ट्रैक है। हाँ पिच अगर फ्रेश पिच रहा तो थोड़ा सा मिल सकता है अर्ली, बट कुछ खास नहीं मिलेगा। तेजा निदामनारो लास्ट मैच में बहुत अच्छा नॉक था ओडीआई में, चौंतीस रन, बट यार रिवर्स मारते हुए वो आउट हो गया था। आर्यन दत्ता नहीं, रिवर्स नहीं था शायद, स्वीप ही था कुछ ऐसा, मैं देख रहा था match. Aryan Dutta, Van Goten, Klein power play में, डेथ में आर्यन दत्ता, वैन गुटेन और मैरी। फिलहाल चलते हैं Dream11 टीम में, लाइक नहीं किया तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो और ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेंगे Telegram Channel का। दोस्तों फिलहाल जो मेरा टीम बनेगा इस मैच में, विकी में right to right Scott Edwards best choice है, विक्रमजीत लॉजिकली बेटर ऑप्शन है, बट पब्लिक ना मैक्स ओडॉइड को प्रेफर करता है। रीज़न क्या है पता है, ये ना इनिंग्स को बिल्ड करना जानता है, ये बड़ा इनिंग्स खेलता है, और विक्रमजीत ना छोटा सा एक कैमियो खेल के आउट हो जाता है। ये इन दोनों के डिफरेंस है। अगर विक्रमजीत को आप छोड़ोगे तो कितना पॉइंट लॉस होगा आपका, पैंतीस पॉइंट चालीस पॉइंट, अगर विक्रमजीत अच्छा क्रिकेट खेला तो। बट मैक्स ओडॉइड अगर अच्छा क्रिकेट खेला ना, ये सत्तर अस्सी पॉइंट्स दे देंगे आपको। तो सोच रहे हो ना, इस रीजन से पब्लिक मैक्स ओडॉइड को प्रेफर करता है। ये स्मॉल लीग का स्ट्रेटेजी है, आपको मिनी जीएल में मैक्स ओडॉइड को ड्रॉप करके विक्रमजीत को ट्राई करना है। जतिंदर ऐड कर सकते हो, अच्छा खेल रहा है दोस्तों सीरीज में। बाकी यहाँ पे कोई ढंग का चॉइस लगा नहीं। यस, वसीम अली को ले सकते हैं हम लोग। थोड़ा सा मैं नंबर ऑफ बॉलर देखना चाहूँगा एक बार फिर से। बेस्ट डिलीटी बहुत तगड़ा है क्योंकि मिड ओवर में ना दो ऑफ स्पिनर बॉलिंग करेगा, एकरमैन और आर्यन दत्ता। अगर वसीम अली स्ट्राइक में रहा तो, तो मुश्किल होगा खेलना। इस रीज़न से मैं वसीम अली को रिस्की मानता हूँ। वैन गुटेन में प्रेफर करूंगा, ये शॉर्टर फॉर्मेट है, अटैक करने का कोशिश करेगा तो विकेट थ्रो करेगा। अमीर कलीम बहुत तगड़ा है, क्लेन, रजा, नदीम।
शिराज ज़रूरत नहीं है। वैन मेकरिन खेलता है तो लूँगा, लास्ट टू डेज में नहीं खेला था इसने। शकील अहमद लेना ज़रूरी है, वैंडर मरवी ज़रूरी है, आर्यन दत्ता कहाँ गया, काइल क्लेन ने बहुत अच्छा बॉलिंग किया, आर्यन दत्ता ज़रूरी है। मैं ना थोड़ा रिस्क लेके समय को ले रहा हूँ। देखो ओमान अगर बॉल फर्स्ट किया मैं समय को ले लूँगा, अगर ओमान ने बैटिंग फर्स्ट किया, पॉल वैन मेकरेन खेल रहा है या फिर एक्स्ट्रा बॉलर खेल रहा है नीदरलैंड से, तो नीदरलैंड्स को मैं प्रेफर करूँगा। बेस्ट लेडी का बहुत अच्छा फॉर्म नहीं रहा है, तो मैं दोस्तों फिलहाल के लिए कॉलिन एकरमैन को वाइस कैप्टन बना के कैप्टन शकील अहमद ट्राई कर सकता हूँ, या फिर कैप्टन बना के इसको वीसी ट्राई कर सकता हूँ। ये ऑप्शन के साथ मैं जा रहा हूँ। एक और कैप वीसी ऑप्शन है वैंडर मैरवी। अगर आ, इनका फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग हो गया तो दोस्तों अपना एकरमैन और मैरवी कॉम्बिनेशन के साथ जा सकते हो, अच्छा कॉम्बिनेशन बैठेगा। फिलहाल ये रहेगा टीम, कुछ भी अपडेट आता है अगले मैच के कवरेज के साथ हम मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। थैंक यू दोस्तों।